हे हे गाइस व्हाट्सअप, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना गाइस। मैं भी एकदम फिट एंड फाइन हूँ। सो आज हम लोग जा रहे हैं गाइस एक अच्छी सी जगह कहीं पार्टी करने के लिए। और यार मैं फटाफट से नहा लेता हूँ क्योंकि यार मेरे को आज पार्टी करने जाना है। काफ़ी टाइम हो गया यार मेरे को ना अपने दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड किए हुए। और आप सब लोग तो यार अपने दोस्तों के साथ इधर उधर चले ही जाते हो कुछ ना कुछ खाने। अबे सुपर हीरो तू अभी तक रेडी नहीं हुआ क्या? जल्दी से फटाफट से रेडी हो जाए यार। और ये मोटेंट टिप्सन अभी तक तैयार नहीं हुए क्या? जरा देखूँ तो सही। अरे मोटेंट क्या कर रहा है यार?
अरे rope hero मैं तो एकदम रेडी हूँ यार।
अच्छा और ये टिप्सन कहाँ पर है यार?
अबे खुद जाके ढूंढ लेना, मैं क्या तेरे बाप का नौकर हूँ।
अच्छा बेटा बदतमीज से बोला, तेरी ऐसी की तैसी। आज के बाद तमीज़ से बात किया कर मेरे से, ठीक है ना?
अबे भैया rope hero यार, यहाँ का पानी क्यों ना आ रही है यार? मैंने पोटी कर रखी है यार, धोने के लिए पानी नहीं है बिल्कुल भी। क्या करूँ यार, मैं टॉयलेट में बैठा हुआ एक घंटे से।
अबे टिप्सन कैसे फंस गया यार तू अंदर? और ठीक से चेक कर यार भाई, पानी तो आ रहा होगा, चेक करना एक बार जरा ठीक से।
अबे यार rope hero एक बात तो बता यार, मैं टॉयलेट में फंसा हुआ हूँ यहाँ, क्या मैं तेरे से मजाक कर रहा हूँ क्या यार? सच में पानी नहीं आ रहा यार, प्लीज कुछ कर यार, देख के आ यार, पानी क्यों नहीं आ रहा यार? आज से पहले तो कभी पानी भागा नहीं है, वरना यार मैं टॉयलेट में ही बैठा रहूंगा यार। प्लीज चेक करना यार, क्या दिक्कत है, पानी क्यों नहीं आ रहा?
rope hero क्या हुआ यार, इतना परेशान क्यों लग रहा है? और ये टिप्सन दो घंटे से टॉयलेट में घुसा बैठा है, क्या कर रहा है आखिर टॉयलेट के अंदर? अरे यार टॉयलेट के अंदर पानी नहीं आ रहा भाई, अब कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, जरा चेक करके आता हूँ आखिर पानी क्यों नहीं आ रहा यार। कहीं ऐसा तो नहीं है यार झील के अंदर पाइप में कुछ फंस गया हो, क्योंकि हमारा सारा पानी जो है ना टॉयलेट का और घर का बाथरूम का सारा हमारा झील के पास से आता है। तो चलो यार मैं सोच रहा हूँ पहले कपड़े बदल लूँ, बट कपड़े अभी नहीं बदलूंगा क्योंकि फिर बाद में गंदे हो जाएंगे यार। एक काम करता हूँ, सबसे पहले मैं ना भाई अपने पास वाली नदी पे जाकर चेक करता हूँ कि आखिर यार पाइप टूट तो नहीं गया यार, क्यों नहीं आ रहा हमारे घर के अंदर पानी। और यार अगर पानी नहीं आया आज तो फिर यार टिप्सन अपनी पोटी कैसे धोएगा, समझ नहीं आ रहा गाइज। अगर उसने पोटी नहीं धोई तो फिर यार हम लोग उसको अकेले लेकर भी नहीं जा सकते ना अपने साथ। और अगर हम लोगों ने टिप्सन को बिना पोटी धोए अपने साथ पार्टी में लेकर चले गए तो फिर वहाँ पर सब लोगों को बदबू आएगी टिप्सन के अंदर से, और वो लोग उसके साथ साथ हमें भी मार के भगा देंगे पार्टी से। तो पहले हम लोगों को भाई टिप्सन की पोटी धुलवानी है। चलो फटाफट से बैठ सुपर हीरो यार, इतना आराम आराम से क्यों बैठ रहा है। और हाँ गाइज अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो पर लाइक नहीं किया ना तो जल्दी से कर दो, क्योंकि यार गाइस कल ना पता मैं कमेंट रीड कर रहा था सब लोगों के, तो एक बंदे ने मुझे कमेंट किया कि भाई आपके पहले इतने सारे लाइक आते थे बट अब नहीं आते, ऐसा क्यों? क्योंकि यार गाइस आप लोग पता नहीं कहाँ चले गए हो, पता नहीं आप लोग लाइक he नहीं करते हो यार। लाइक कर दिया करो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करो, तभी तो मैं रेगुलर वीडियो डालूंगा आप सब लोगों के लिए, ठीक है। आप लोग रेगुलर भाई वीडियो देखना चाहते हो ना, फटाफट से लाइक कर दो। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है ना, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो। और ये क्या यार, यहाँ का झील का सारा पानी कहाँ गया? अरे एक मिनट गाइज नीचे जाकर देखता हूँ, शायद पानी यार मेरे को दिखाई नहीं दे रहा इधर। अरे शिट यार गाइज ज़्यादा ही ऊपर से जंप लगा दी। ओ भाई साहब पिछवाड़े में दर्द हो गया मेरे तो। कोई बात नहीं गाइज, यार पानी गया कहाँ पर यहाँ से? एक मिनट एक मिनट नीचे जाकर देखूँ क्या। अरे यार सच में यहाँ तो पानी बिल्कुल भी नहीं है।
आखिर ऐसे कैसे हो सकता है यार, पानी इतनी जल्दी कैसे सूख गया? कल तो इतना सारा पानी था इस झील के अंदर, बट आज यहाँ पर बिल्कुल भी पानी नहीं है यार, ऐसे हो कैसे सकता है भाई? मुझे लग रहा था गाइस कि यहाँ का पाइप वगैरह टूट गया होगा, बट यहाँ तो पानी नहीं है यार, पाइप वगैरह सब कुछ बिल्कुल सही लगा हुआ होगा। अब मुझे समझ नहीं आ रहा आखिर यार टिप्सन ने जो पोटी की हुई है उसको कैसे धोएगा यार टिप्सन। वो अभी तक टॉयलेट में बैठा है गाइस, पूरे ढाई घंटे हो चुके हैं उसको टॉयलेट में बैठे हुए, और गर्मी की वजह से ना उसको बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है टॉयलेट के अंदर।
rope hero इस झील का पानी कैसे सूख गया? कल तो इसमें इतना सारा पानी भरा हुआ था, लेकिन अब तो इसमें बिल्कुल भी पानी दिखाई नहीं दे रहा। अब हमारे दोस्त टिप्सन की पोटी कैसे धुलेगी?
अरे हाँ यार वही सब तो मैं भी सोच रहा हूँ, और टिप्सन की पोटी नहीं धुली तो इसका मतलब पार्टी भी नहीं होगी, पार्टी भी कैंसिल करनी पड़ेगी यार। हमें कैसे भी करके टिप्सन की पोटी धुलवानी है, तभी हम लोग पार्टी कर पाएंगे। गाइस यार कैसे धुलेगी मेरे को कोई कमेंट करके बताओ।
rope hero मेरे पास एक आइडिया है, क्यों ना हम लोगों को समुद्र में जाना चाहिए और वहां से हम लोग पानी भर कर लाएंगे और टिप्सन की पोटी भी धुल जाएगी, फिर हम लोग आसानी से पार्टी भी कर लेंगे।
अरे हाँ हाँ यार मोटेंट तूने बिल्कुल सही बोला है। अरे एक मिनट गाइस, ये रेडियो पर न्यूज़ कहाँ की आ रही है?
आज की ताजा खबर, लॉस सैंटोस में अचानक से सूख चुका है पूरे सिटी का पानी, समुद्र भी सूख चुके हैं और लॉस सैंटोस में बताया जा रहा है कि आज भारी भरकम बारिश होने वाली है, सुनामी की आशंका। और देखने के लिए आज तक के लिए जल्दी से सब्सक्राइब करें black spider 2.0 चैनल को।
अरे यार गाइस ये न्यूज़ वाले भी पता नहीं क्या क्या दिखाते रहते हैं, बिना बात की फालतू की चीज़ें बोल रहे हैं कि लॉस सैंटोस में सुनामी आने वाली है। सुनामी कहाँ से आएगी यार, लॉस सैंटोस का तो पानी सूखा पड़ा है। बट हाँ एक मिनट गाइस, उसने बोला था न्यूज़ वाले ने कि लॉस सैंटोस के समुद्र का पानी भी सूख चुका है। यार समुद्र का पानी तो आज तक कभी भी सूखा नहीं था, आज कैसे सूख गया? मेरे को तो ये बात भी झूठ लग रही है। बट अभी हम लोग चलेंगे समुद्र में देखने के लिए। उससे पहले ना गाइस जरा मैं टिप्सन को बोल के आ जाता हूँ कि हम लोग उसके लिए ना पानी लेने के लिए जा रहे हैं समुद्र से, क्योंकि गाइस अगर हम उसको बता कर नहीं जाएंगे ना तो वो टॉयलेट में पता नहीं कब तक बैठा रहेगा। लेकिन एक मिनट गाइस, ये टिप्सन यहाँ पर कैसे आ गया? अबे टिप्सन तूने टॉयलेट में पॉटी कैसे धोई है अपनी, पानी तो आ नहीं रहा था।
अबे यार rope hero हाँ पानी तो आ नहीं रहा था, मैं तीन चार घंटे से टॉयलेट में ही बैठा था, तो मैं मैंने सोचा यार क्यों ना यहाँ जो अपना स्विमिंग पूल है उसमें ही धो लूँ, तो इसलिए यार मैंने ना यार देख पोटी धो लिया स्विमिंग पूल में। यार देख गुस्सा मत कर rope hero, यार देख यार मेरी मजबूरी थी इसलिए मुझे स्विमिंग पूल में धोनी पड़ी।
बे क्या यार टिप्सन तू थोड़ा सा पागल है यार बिल्कुल। गाइस यार जरा सा पानी बचा हुआ था स्विमिंग पूल में, उसी में ना भाई टिप्सन ने यार अपनी पोटी धो ली है। अब यार इसके अंदर मैं नहा भी नहीं सकता, ना मैं इससे हाथ मुंह धो सकता हूँ, पूरा पानी ख़राब कर दिया छोटी सी पोटी धोने के लिए। यार टिप्सन तू बिल्कुल पागल है क्या यार? अब हम लोग नहाएंगे कहाँ पर? चलो यार समुद्र में ही चलते हैं गाइस, वहाँ जाकर देख कर आता हूँ क्या सच में पानी सूख गया है। अगर वहाँ पानी नहीं सूखा होगा ना तो हम लोग ना भाई सब के सब वहीं पर नहाने जाया करेंगे, और स्विमिंग पूल का पानी भी यार चेंज करना पड़ेगा अब मेरे को। चलो यार गाइस फटाफट से बैठते हैं अपनी कार के अंदर, बैठो भाई बैठो सबके सब। टिप्सन यार तेरी अच्छी बात नहीं है बिल्कुल भी, तूने सारा पानी ख़राब कर दिया स्विमिंग पूल का। अरे यार कम से कम एक बार मेरे से पूछ तो लेता यार, हम लोग तेरे लिए पानी ढूंढने गए थे, और अगर तेरे को यार पोटी धोनी थी तो स्विमिंग पूल में से थोड़ा सा पानी ले लेता ना यार। तूने यार भाई स्विमिंग पूल के अंदर घुसकर पोटी धो ली यार, तू कितना बेकार है यार, तू कितना गंदा है यार टिप्सन।
गाइस यार देखा यार टिप्सन का आप लोगों ने कितना ज़्यादा गंदा है ये टिप्सन, भाई पूरा पानी ख़राब कर दिया इसने पोटी धोने के चक्कर में।
यार rope hero मेरी मजबूरी थी यार, तू समझता क्यों नहीं है यार, तुझे तो पता है ना यार मैं तीन घंटे से यार टॉयलेट के अंदर बैठा था और यार वहाँ पर मेरी पोटी के अंदर से मुझे बहुत बदबू आ रही थी, इसीलिए यार मैं भैया बाहर आके मैंने स्विमिंग पूल के अंदर ही पोटी धो ली यार, मैं बहुत ज़्यादा बदबू से परेशान हो गया था यार rope hero.
अरे चल छोड़ यार टिप्सन, अब जो होना था हो गया। गाइज अब हम लोग जा रहे हैं गाइज समुद्र में और वहां जाकर चेक करते हैं क्या सच में यार पानी सूख चुका है, क्योंकि न्यूज़ पर दिखा रहे थे गाइज कि लॉस सैंटोस का सारा का सारा पानी जो था ना वो सूख चुका है। बट मुझे यकीन नहीं हो रहा क्योंकि समुद्र जो है ना गाइस बहुत गहरा होता है और उसमें इतना सारा पानी होता है ना कि वो कभी सूख ही नहीं सकता। तो इसीलिए हम लोग जा रहे हैं गाइस लॉस सैंटोस के स्विमिंग पूल में। बट ये क्या यार गाइस, यहाँ पर पूरे लॉस सैंटोस में कोई भी दिखाई नहीं दे रहा यार, दूर दूर तक कोई नहीं दिखाई दे रहा। एक मिनट, यहाँ पर एक कार चल रही है, शायद इस कार वाले से कुछ पूछता हूँ यार, लॉस सैंटोस के सभी लोग कहाँ चले गए। एक मिनट गाइस, ये कार वाला कहाँ जा रहा है लैम्बोर्गिनी लेकर? अरे मैडम आप यहाँ कैसे यार, आप कहाँ जा रहे हो? लॉस सैंटोस के इतने सारे लोग हैं, कोई भी दिखाई नहीं दे रहा यार लॉस सैंटोस के अंदर, कहाँ चले गए?
अरे लॉस सैंटोस का सारा पानी सूख चुका है और न्यूज़ में बताया है कि आज या कल में सुनामी आ सकती है लॉस सैंटोस के अंदर। प्लीज़ रास्ता छोड़ो, मैं भी लॉस सैंटोस छोड़कर भाग रही हूँ, तुम्हें भी अपनी जान बचाकर यहाँ से भागना चाहिए। लॉस सैंटोस के सभी लोग यहाँ से भाग चुके हैं, प्लीज़ रास्ता छोड़िए मेरा, प्लीज़ छोड़िए ना मुझे इस लॉस सैंटोस से भाग कर जाना है, वरना तो मैं मर जाऊंगी अगर यहाँ सुनामी आ गई तो।
अरे यार गाइज ये लोग तो सबके सब न्यूज़ वालों की बातों पर बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं। भाई न्यूज़ पे दिखाया था कि सुनामी आ जाएगी, बट यार अभी तक तो कुछ मुझे दिखाई नहीं दे रहा और लॉस सैंटोस के लोग न्यूज़ सुनकर ना सारे के सारे लॉस सैंटोस से भाग रहे हैं। यार मुझे तो इन न्यूज़ वालों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, मीडिया वाले कुछ भी दिखा देते हैं गाइज, इनकी बातों पे मुझे ज़रा सा भी विश्वास नहीं होता। इसीलिए ना मैं जा रहा हूँ भाई अपने समुद्र में जाकर चेक करने कि वहाँ पे सच में यार पानी वगैरह है या फिर सूख चुका है। वैसे यार पानी नहीं सूख सकता, मेरा यकीन ये है, बट हमें तो जाकर चेक करना ही पड़ेगा गाइस, क्योंकि सारे के सारे लोग लॉस सैंटोस से भाग चुके हैं। अगर यार ये सारे के सारे लोग भाग चुके हैं तो इसका मतलब पक्का फिर सुनामी आने वाली है।
अरे rope hero यार, टिप्सन के अंदर से मुझे अभी भी बदबू आ रही है, मुझे लगता है इसने सही से पोटी धोई नहीं है अपनी।
अबे वो मोटे एंड ज़्यादा मत बोले ठीक है ना, वरना तो तेरे मुंह पे ही पात दूं आपके।
अबे ओ टिप्सन, तू कुछ ज़्यादा ही बदतमीज़ नहीं होता जा रहा, तुझे बोलने की तमीज़ नहीं है। मैं देख रहा हूँ जब से तुझे किडनैप किया था ना उस साइंटिस्ट ने और तू वहाँ से बच के आया ना, तब से तू कुछ ज़्यादा ही बदतमीज़ हो गया, तुझे बोलने की भी तमीज़ नहीं है। गाइस यार मुझे लगता है ये टिप्सन ना अपना पुराना वाला टिप्सन है ही नहीं यार, इतना बदतमीज़ टिप्सन है यार ये वाला। पहले तो हमारा दोस्त टिप्सन जो था वो कितने अच्छे तरीके से बात करता था हमसे।
अरे rope hero ये कहाँ लेकर आ गया तू? यहाँ पर तो पहले बहुत सारा पानी रहता था, अब यहाँ पर समुद्र के अंदर का पानी सारा का सारा सूख चुका है।
हाँ हाँ यार मोटेंट, मैं भी यही देख रहा हूँ यार, यहाँ पर पहले इतना ज़्यादा पानी हुआ करता था बट यहाँ का सारा का सारा पानी सूख चुका है। अरे यार एक मिनट, एक काम करता हूँ आगे जाकर देखता हूँ, शायद पानी थोड़ा बहुत तो बचा होगा यार, क्योंकि समुद्र तो बहुत ज़्यादा गहरा होता है और उसके अंदर का पानी कभी सूख ही नहीं सकता, मैंने किताबों में पढ़ा है।
अरे यार गाइस यहाँ पर तो सच में यार सारा का सारा पानी सूखा पड़ा है भाई। हम लोग समुद्र के बीचों बीच आ चुके हैं, बट कोई नहीं, अभी हम लोग और नीचे जाकर देखते हैं गाइस। मुझे लग रहा है थोड़ा बहुत पानी तो बिल्कुल बचा हुआ होगा। ओके अबे सील्ड बेल्ट लगा लो सबको सब। अबे अबे भाई साहब, अबे ये क्या हो रहा है गाइस? अबे कार ना पलट जाए, नहीं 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 नहीं, अरे शिट यार गाइस। ओ भाई साहब बच गए बच गए बाल बाल। अरे किसी को चोट तो नहीं लगी ना? चलो अच्छा हुआ तुम सब लोगों ने सीट बेल्ट लगा ली थी, वरना तो आज एक दो की मौत हो जाती। गाइस हम लोग समुद्र के बीच हम बीच आ चुके हैं, बट भाई यहाँ पर तो बिल्कुल भी देखो पानी दिखाई नहीं दे रहा। अरे यार गाइस पहले यहाँ पर इतना ज़्यादा पानी रहता था ना कि भाई आप लोग देखोगे ना तो यहाँ पर डूब जाओगे। भाई साहब बिल्कुल पानी दिखाई नहीं दे रहा यार, ऐसे कैसे हो सकता है यार, समुद्र के पानी कैसे सूख चुका है? अरे एक मिनट गाइस ऊपर जाकर देखता हूँ। अरे भाई साहब दूर दूर तक पानी दिखाई नहीं दे रहा यार। गाड़ी से निकल कर देखता हूँ। यहाँ पर पहले पता है इतना ज़्यादा पानी रहता था ना, यहाँ पर हम लोग बोटिंग वगैरह करते थे और बहुत बड़ी शिप चलती थी। अबे तुम लोग कहाँ जा रहे हो? अबे भाई सुपर हीरो नीचे गिर गया। अरे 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 मोटेंट भी गया। अबे भाई साहब सब के सब नीचे गिर गए, कहीं इनको चोट ना लग गई हो गाइस। फटाफट से इनको नीचे जाकर देख के आना पड़ेगा। भाई टिप्सन तो मेरे को दिखाई दे रहा है जिंदा है। जल्दी से इन सबको यहाँ पर कार में बिठाता हूँ और यहाँ से निकलना पड़ेगा गाइस। मुझे लग रहा है न्यूज़ वालों ने बिल्कुल सही बोला है कि लॉस सैंटोस के अंदर सुनामी आ सकती है, क्योंकि उन्होंने बोला था गाइस लॉस सैंटोस के अंदर पानी भी सूख चुका है और ये बात बिल्कुल सच हो चुकी है यार। अगर न्यूज़ वालों की एक बात सच हो चुकी है तो मुझे लगता है सुनामी भी ज़रूर से आने वाली है। बट सुनामी कहाँ से आएगी यार, लॉस सैंटोस में बिल्कुल भी पानी नहीं है और ना ही कुछ बारिश के आसार नज़र आ रहे हैं, फिर यार सुनामी कहाँ से आएगी, कुछ समझ नहीं आ रहा यार मेरे को। अबे टिप्सन मोटेंट पता नहीं कहाँ चले गए। अबे ये मोटेंट को क्या हो गया गाइस, ये बेहोश पड़ा है शायद, यहाँ से ऊपर से गिरा है ना पहाड़ी से बेहोश हो गया होगा। अबे मोटेंट फटाफट से उठ भाई, यहाँ से निकलना है, तेरी ऐसी की तैसी उठ नहीं रहा, उठ जल्दी उठ फटाफट से, हमें निकलना है यहाँ से। और ये टिप्सन देखो गाइस कहाँ जाके खड़ा हो गया। अबे टिप्सन भाई फटाफट से आ जा यार, हमें निकलना है यहाँ से, सुनामी आने वाली है। और ये सुपर हीरो का भी नहीं पता यार कहाँ चला गया। ओके गाइस मोटेंट को होश आ चुका है, फटाफट से कार उठाता हूँ यार और निकलना भी तो है हमें। चलो भाई चलो जल्दी से बैठो गाइस। बे आजा भाई टिप्सन क्या कर रहा है यार, जल्दी से बैठ फटाफट कार के अंदर।
यार rope hero कार थोड़ी सी आगे कर यार, मैं पीछे नहीं बैठूंगा, मैं फ्रंट वाली सीट पे बैठूंगा आगे की साइड। तुझे तो पता है यार मुझे ना पीछे बैठने से यार वॉमिटिंग होती है। अच्छा रुक जा एक मिनट, बस बैठ गया। पे मोटे को तो बिठा ले, देखिए कहाँ घुसा जा रहा।
आजा भाई आजा मोटेंट फटाफट से बैठ जा भाई कार के अंदर, कहाँ जा रहा है उधर पहाड़ियों के अंदर को रास्ता निकालेगा क्या ढूंढ के तू, जल्दी से बैठ फटाफट।
अरे हाँ हाँ rope hero रुको रुको, अरे रोक तो ले यार, क्या कर रहा है rope hero, और मुझे बिठा तो ले यार, कार रोक ले। हाँ चल चल जल्दी से निकाल यार यहाँ से, मुझे लग रहा है सुनामी आने वाली है।
अरे लेकिन सुपर हीरो कहाँ रह गया पता नहीं गाइस। अरे सुपर हीरो क्या कर रहा है यार यहाँ खड़े होके, फटाफट से बैठ भाई कार के अंदर। गाइस चलो सुपर हीरो भी बैठ रहा है, अबे बैठ जा भाई क्या कर रहा है। एक मिनट गाइस अपनी कार फंस चुकी है, रुक जा रुक जा सुपर हीरो। अरे भाई सुपर हीरो तो ऐसे ही बैठ गया गाइस, चलो ठीक किया इसने। फटाफट से गाइस यहाँ से निकलना पड़ेगा। अरे यार इस समुद्र के अंदर इतने सारे पत्थर पड़े हैं, समझ नहीं आ रहा यार कैसे कैसे यहाँ से कार निकालनी पड़ेगी। ओके गाइस चलो यहाँ से सीधा रास्ता दिख रहा है, बट यहाँ पर इतने बड़े बड़े पत्थर हैं, सब लोग सीट बेल्ट लगा के रखो भाई, देखो किसी को भी चोट लग सकती है वरना। अरे अरे भाई साहब पलटनी नहीं चाहिए गाड़ी, बच गया गाइस बाल बाल।
ओके तो गाइस यहाँ से हमें निकलना पड़ेगा बाहर की साइड। और ये क्या अचानक से इतने सारे बादल हो चुके हैं ऊपर, मुझे लग रहा है बारिश आने का टाइम हो चुका है गाइस। देखो ऊपर कितने खतरनाक बादल दिखाई दे रहे हैं यार, मेरे को लग रहा है सच में यार सुनामी आएगी ज़रूर। अरे अरे भाई साहब ये क्या था यार, कार कैसे पलट रही थी अभी अपनी। चलो कोई नहीं गाइस, यहाँ पर इतने सारे लोग कैसे खड़े हैं, इनसे पूछता हूँ गाइस ये लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पता नहीं, शायद ये लोग भी यहाँ पर पानी देखने आए होंगे समुद्र का। इनको बताता हूँ कि सुनामी आने वाली है भाई, यहाँ से भाग जाओ। अरे भाई तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो भाई, तुम्हें पता नहीं है क्या सुनामी आने वाली है लॉस सैंटोस में, जल्दी से यहाँ से भागो।
हम लोग ही मिले क्या तेरे को पागल बनाने के लिए? हम लोगों को पागल बना रहा है, सुनामी जैसी कोई चीज नहीं होती समझा। अरे मार रहे हैं हरियाल, इसको मार, ये तो मेरे को पीट रहा है रे। अरे ओ नीली पोटी छोड़ दे मेरे दोस्त को, वरना मैं तुझे मार डालूंगा। अरे छोड़ेगा नहीं तू मेरे दोस्त को, कैसे मारा तूने? ये खा मुक्का, ये खा एक और, अरे एक और।
एक काम कर तू साइड में आ जा जरा, वहाँ पर मेरे दोस्त खड़े थे, अब बताता हूँ तेरे को तेरी ऐसी की तैसी। अरे भाई साहब बड़ा ही खतरनाक लग रहा है, आ जा बेटे तू, मेरे को तेरी बैंड बजाता हूँ मैं, आ जा, मार मेरे को, मार मार अच्छे से मार, तेरी ऐसी की तैसी। अब मैं बताता हूँ तेरे को तेरी ऐसी की तैसी, मेरे को मारेगा तू, तूने मेरे दोस्त सुपर हीरो को भी मारा। अच्छा बेटे दो दो आ रहे हैं मेरे साथ एक साथ, आ जा तू भी साइड में को आ जा, पहले आ जा बेटे, आ जा आ जा, तेरी ऐसी की तैसी, निकल पहली फुर्सत में। गाइस यार मैं इन लोगों की हेल्प कर रहा था, मैं इनको बोल रहा था कि सुनामी आने वाली है, बट ये लोग मेरे को उल्टा मारने लगे। अरे ये लड़की यहाँ पर क्या कर रही है, ये यहाँ पर न्यूज़ पढ़ रही है, इससे पूछता हूँ। अरे क्या न्यूज़ चल रही है यार, आज अखबार में क्या न्यूज़ छपी है?
इसमें न्यूज़ में लिखा है कि आज लॉस सैंटोस का सारा पानी सूख जाएगा और फिर इस लॉस सैंटोस के अंदर बहुत सारा पानी अचानक से आएगा। बारिश बहुत भयंकर होने वाली है और सुनामी भी आ सकती है। सुनामी आने के पूरे साठ परसेंट चांस है। हमें तो लगता है हमें लॉस सैंटोस छोड़कर यहाँ से भाग जाना चाहिए।
अरे यार गाइस यहाँ पर तो न्यूज़पेपर में भी यही छपा हुआ है, इसका मतलब सच में सुनामी आ सकती है। अरे हमें भागना चाहिए यार यहाँ से। चलो भाई चलो मोटे एंड टिप्सन, देखो ये लड़की भी यहाँ से भाग रही है गाइस, फटाफट से हम लोग को अपनी कार में बैठना चाहिए। और ये क्या गाइस देखो बादल कितने ज़्यादा खतरनाक हो चुकी है ऊपर, मुझे लग रहा है गाइस पक्का सच में यहाँ पर बारिश होने वाली है। अरे बैठो भाई सब लोग यार, यहाँ से निकलना पड़ेगा गाइस, पूरे लॉस सैंटोस के लोग यहाँ से भाग चुके हैं यार, बस कुछ ही लोग बचे हैं भाई, ये भी सब के सब यहाँ से भाग जाएंगे। यार हमें ना एक काम करना चाहिए, किसी बड़ी पहाड़ी पर जाना चाहिए, क्योंकि सुनामी अगर आएगी तो हम लोग पहाड़ी पर बच सकते हैं। और ये लोग यहाँ पर पता नहीं क्या कर रहे हैं गाइस, फटाफट से हमें निकलना पड़ेगा। देखो ये लड़की अभी भी यहाँ पर खड़ी है बीच पर, नहाने का इंतजार कर रही है कि कब पानी आएगा समुद्र में। गाइस बहुत खतरनाक यार, देखो बारिश आ चुकी है। अच्छा हुआ हम लोग यार पहाड़ी की तरफ आ चुके हैं गाइस, हमें ना किसी ऊंची पहाड़ी पर जाकर रहना पड़ेगा, क्योंकि लॉस सैंटोस में सुनामी कभी भी आ सकती है यार। पानी बहुत ज़्यादा खतरनाक तरीके से भरना चालू हो चुका है लॉस सैंटोस में, और बारिश जो है ना वो भी बहुत ज़्यादा खतरनाक चल रही है गाइस। तो इसीलिए ना मैं किसी बड़ी पहाड़ी को ढूंढ रहा हूँ। यहाँ पर I think ये वाली पहाड़ी सबसे बेस्ट रहेगी। नहीं सामने चलता हूँ गाइस, सामने वाली पहाड़ी मुझे कुछ ज़्यादा अच्छी लग रही है, क्योंकि यार यहाँ तक पानी शायद आ सकता है। और ये क्या गाइज, सामने की साइड में एक घर है यार, क्यों ना हम लोग उस घर के ऊपर चले जाएं, वहाँ पर शायद पानी नहीं आएगा, सुनामी अगर आएगी भी तो। चलो यार फटाफट से ऊपर जाता हूँ गाइज, वहीं पर जान बच सकती है अपनी।